Hello friends, welcome back to my channel life is easy. मैं आकृति। मैं यहाँ शेयर करती हूँ अपनी रेसिपीज और उससे related easy cooking tips and tricks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं बना रही हूँ pumpkin या कद्दू की सब्जी। इसे अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। कुछ लोग इसे काशी फल कहते हैं तो कई जगहों पर इसे कोहरे के नाम से भी जाना जाता है। कद्दू एक बहुत ही पौष्टिक आहार है। ये हमारे शरीर से बैड कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और साथ ही साथ कद्दू में एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है। तो आज मैं कद्दू मसाला दम बना रही हूँ। इसके लिए मैंने आधा किलो कद्दू लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। कद्दू का छिलका मैंने नहीं निकाला है क्योंकि इसका छिलका भी खाया जाता है और ये बहुत पौष्टिक होता है। अगर आप इसे पसंद नहीं करते हैं तो आप कद्दू का छिलका निकाल सकते हैं। कद्दू मसाला दम बनाने के लिए मैं आ गई हूँ किचन में और मैंने क्या-क्या सामग्री ली है मैं आपको दिखाती हूँ। दो मीडियम साइज का प्याज जिसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है। साथ ही मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर को भी मिक्सी में अलग से पीस लिया है। इसी के साथ मैंने दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और साथ ही मैंने कद्दू दम को तीखा बनाने के लिए चार हरी मिर्च ली है। ये काफ़ी है कद्दू दम को तीखा बनाने के लिए। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो दो से तीन हरी मिर्च लीजिए। साथ ही मैंने इन हरी मिर्च को बीच से कट कर लिया है। देखिए मैंने इस तरीके से इसे काटा है। और मसालों को पकाने से पहले कद्दू को पहले फ्राई कर लेंगे। तो गैस ऑन करके मैंने पैन डाल दिया है और हाई गैस फ्लेम पर पैन हो रहा है गर्म। पैन के गर्म होते ही मैं डाल रही हूँ इसमें लगभग चार चम्मच तेल। इस तेल में पहले कद्दू को फ्राई करूंगी और बाकी बचे हुए तेल में मसालों को भून लूंगी। तो तेल गर्म हो गया है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम पर कर दिया है और अब मैं धीरे-धीरे इसमें सारे कद्दू डाल रही हूँ। और कद्दू को डालने के बाद मैंने लगभग एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम गैस फ्लेम पर इन्हें फ्राई किया है। उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम लो करके पैन का ढक्कन लगा दिया है और लो गैस फ्लेम पर कद्दू को सॉफ्ट होने तक पकाऊंगी। बीच-बीच में मैं पैन का ढक्कन भी हटा रही हूँ और कद्दुओं को चला रही हूँ ताकि ये ऊपर नीचे उलट-पुलट होते हुए पकते रहें। इस तरीके से ढककर लग, लगभग मैंने छः से सात मिनट तक लो गैस फ्लेम पर कद्दुओं को फ्राई किया है। और देखिए कद्दुओं के टुकड़ों पर गोल्डन कलर आ गया है और मैं करछी से एक बार चेक कर लेती हूँ। हाँ, तो कद्दू भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो इन सभी कद्दुओं को मैं तेल से बाहर निकाल लेती हूँ। तो मैं कद्दुओं को बाहर निकाल रही हूँ। कद्दू पक गए हैं और अब मसालों को भूनने के लिए उसी तेल में मैं डाल रही हूँ चार हरी मिर्च, साथ ही आधा चाय का चम्मच काली सरसों और आधा चाय का चम्मच सौंफ और एक चुटकी हींग। इन मसालों से कद्दुओं की सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो काली सरसों के तड़कने और सौंफ की खुशबू आने तक लो गैस फ्लेम पर मैंने लगभग इन्हें एक मिनट तक फ्राई किया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पीसी हुई प्याज और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर दिया है और मीडियम गैस फ्लेम पर प्याज के तेल छोड़ने तक मैं इन्हें भून लूँगी। तो देखिए प्याज ने अच्छी तरीके से तेल छोड़ दिया है और अब इसके बाद मैं पैन में डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन का पेस्ट को भी खुशबू आने तक और तेल छोड़ने तक प्याज के साथ भून लेंगे। तो मैं इन्हें भून रही हूँ। देखिए इसमें से भी तेल छूटने लगा है। कुछ देर तक इन्हें भूनने के बाद तो अब मैं डाल रही हूँ टमाटर का पेस्ट। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर kaddu masala dum में कलर लाने के लिए। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं। तो मैं इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ, भून रही हूँ। मैंने इन मसालों को लगभग पाँच से सात मिनट तक भूना है और देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है। तो अब जब मसाले पक गए हैं तो इन मसालों में मैं डाल रही हूँ एक चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। इन्हें एक मिनट तक भून लूँगी। आ, मसाले थोड़े से ड्राई हो गए हैं तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिला रही हूँ और इसे लगातार भून रही हूँ। लगभग एक मिनट तक मैंने इन्हें भूना है और एक मिनट हो गए हैं तो देखिए मसालों का कलर कितना सुंदर आया है। और अब इसी स्टेज पर मैं फ्राई किए हुए कद्दू मसालों में डाल रही हूँ। कद्दू को मसालों के साथ भी एक मिनट तक भून लूँगी ताकि कद्दू मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और अगर आप सूखी सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो सब्ज़ी तैयार है, क्योंकि कद्दू को मसालों के साथ ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, ये पहले से ही पक चुका है। kaddu masala dum में अगर आप थोड़ी सी ग्रेवी चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। मैं इसमें एक कटोरी पानी डाल रही हूँ और गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है और चलाते हुए इसे हाई गैस फ्लेम पर उबाल रही हूँ। तो देखिए kaddu masala dum उबल रहा है और ग्रेवी के ऊपर आप देख सकते हैं सफ़ेद सफ़ेद फेन जैसा आ गया है। आ, फेन के खत्म होने तक उबालना है। सब्ज़ी को चलाते भी रहना है क्योंकि गैस का फ्लेम हाई है तो सब्ज़ी पेंदी में चिपक कर जले नहीं, ये बात भी ध्यान में रखनी है। लगभग दो से तीन मिनट के बाद देखिए ग्रेवी के ऊपर से झाग खत्म हो गया है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और सब्ज़ी पक गई है, बनकर तैयार हो गई है। तो मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है, सब्ज़ी को थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ दिया है और दो मिनट हो गए हैं और दो मिनट के बाद देखिए मैं पैन का ढक्कन हटा रही हूँ। सब्ज़ी की रंगत कितनी सुंदर आई है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप इसे जरूर ट्राई करिए, kaddu masala dum की सब्ज़ी को बनाइए और इस टेस्टी सब्ज़ी का लुत्फ उठाइए, अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिए। उम्मीद करती हूँ kaddu मसाले दम की रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो इसे एक लाइक जरूर दे दीजिएगा। और आप मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके दूसरी रेसिपीज भी देख सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन जरूर दबाइएगा जिससे फ्यूचर में आने वाली मेरी नई नई रेसिपीज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाइए, खुश रहिए।